हेलो दोस्तों, नमस्कार। गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग या रिव्यू करने वाले एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट जो कि ये ओरिएंट का इलेक्ट्रिक आयरन है। तो कुछ इस प्रकार से इसका बॉक्स आता है जो कि मैंने अमेजोन से बाय किया था और इसकी प्राइस के बारे में भी अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो कुछ इस प्रकार से इसको जल्दी से ओपन करते हैं और ओपन करके इसमें देखते हैं ये प्रोडक्ट कैसे होने वाला है। तो आज अपन इसका डिटेल रिव्यू और अनबॉक्सिंग दोनों करने वाले हैं। तो जल्दी से ओपन कर लेता हूँ। तो अंदर से काफ़ी अच्छे से पैक कर रखी है, ये सपोर्ट दे रखे हैं। इसके साथ में ये कुछ यूज़र मैनुअल आ जाता है, इसके ऊपर ये कुछ इसके मॉडल्स वगैरह दे रखे हैं, इसके कौन और कौन कौन से मॉडल्स वगैरह आते हैं उसके बारे में डिटेल वगैरह पूरी दे रखी है। तो इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन है जिसको आप रीड आउट करके इसके बारे में डिटेल जान सकते हो। कुछ इस प्रकार से है और ये बॉक्स के साथ में और कुछ नहीं आता है। तो इसको एक बार साइड में रख लेता हूँ। तो अपनी जो ये आयरन है, ये अपनी ओरिएंट के आयरन, ये कुछ इस प्रकार से पैकिंग आती है। काफ़ी अच्छे से पूरी पैकिंग कर रखी है इसके अंदर। और इसको भी एक बार अनरैप कर लेता हूँ, जल्दी से इसको भी हटा देते हैं यहाँ से। तो गाइस ये कुछ इस प्रकार की अपनी पूरी आयरन है ये। और ये जो आयरन मैंने मंगाई जो हज़ार वोट के आयरन है, इसमें वन थाउजेंड वोट की आयरन है, जो कि मुझे अमेजोन से मुझे आ, कुछ डिस्काउंट वगैरह करके five hundred fifty nine rupees के आसपास पड़ी थी मुझे। और इसको देखिए, इसके अंदर यहाँ पे आ, जो अपना टेम्परेचर सेट करने के लिए भी है, यहाँ पे एरो दे रखा है। और ये मिनिमम अभी सेट कर रखा है, मिनिमम से यहाँ पे लिखा हुआ नायलॉन और इसके सिल्क और ये सारा इसमें दे रखा है, उस हिसाब से सेट कर रखा है। और यहाँ पे इसका जैसे इसको ऑन करते थे यहाँ पे इसका इंडिकेशन भी मिल जाता है। और इसके ऊपर जो ऊपर इसके ऊपर कोटिंग दे रखी है, काफ़ी अच्छे से कोटिंग वगैरह कर रखी है। और इसके अंदर जो भी एलिमेंट आता है वो जी साइज का आता है एलिमेंट, ताकि ये पूरा चारों साइड से इसके अंदर अच्छे से हीट भी रहे। और साथ ही ये है टू ईयर तक की रिप्लेसमेंट वारंटी के साथ आती है। टू ईयर तक अगर कुछ भी होता है तो आपको रिप्लेसमेंट मिल जाएगा, अगर इसके इंटरनल पार्ट पर कुछ होता है। अगर कुछ ब्रेक वगैरह होता है उसमें आपको कुछ भी कवर नहीं होगा। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए इसका स्ट्रक्चर और काफ़ी अच्छे से प्रीमियम दे रखा है। और अंदर की साइड में भी देखिए ये पूरा इसका प्लास्टिक मटेरियल है, जो भी इसका मटेरियल यूज कर रहा है, ताकि क्या है कि शॉक प्रूफ रहे, अपने ऊपर करंट वगैरह नहीं लगे। और यहाँ पे ये जो बटन भी काफ़ी अच्छे से दे रखा है, देखिए फर्स्ट सेकंड और थर्ड, ये फोर मोड में अवेलेबल है। फोर मोड में आप इसको सेट कर सकते हो। तो अपना जो भी क्लॉथ में अपन अगर आप आयरन कर रहे हो उस आयरन के हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। और ये जो इसका पिन आती है वो सिक्स एम्पियर की पिन ही आती है। सिंपल आप अपने करके जो बोर्ड में लगा सकते हो, इसके लिए स्पेशल पिन लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये भी काफ़ी अच्छा है। और इसकी जो साथ में ये लीड आती है वो भी काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे ये थ्री सिक्सटी राउंड रोटेटेबल आती है, यहाँ पे थ्री सिक्सटी तक आप रोटेट कर सकते हो इसके ऊपर, तो जिसकी वजह से ये कभी भी यहाँ से ऐसे यहाँ से कटने के चांसेस नहीं रहेंगे। जैसे आप प्रेस करोगे तो इसमें कटने के चांसेस नहीं रहते। तो ये कुछ इस प्रकार से इसके अंदर आयरन है ये। और इसकी प्राइस के बारे में मैं आपको बता दिया, ये मुझे five hundred fifty nine rupees के आसपास मुझे अमेजोन से मिल गई थी, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। और कुछ इस प्रकार से ये है। और आपको ये कैसे लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और गाइज़ अगर आपको इसको प्रेस करने का एक आइडिया और बता बताना चाहूँगा गाइज़, जो ये थर्मोस्टेट स्विच आता है, इस स्विच के ऊपर आप इसको जो जैसे लिखा रहता है उसके ऊपर आपको आपको फुली डिपेंड नहीं रहना है। इसके ऊपर जो लिखा रहता है उसको उसके साथ साथ आपको जो भी क्लॉथ पे आप आयरन कर रहे हो, जो भी आप प्रेस कर रहे हो, उसके ऊपर आपको कपड़े पे हाथ रख के देखना है कि ज़्यादा हीट तो नहीं हो रहा है। तो कपड़े अलग अलग टाइप का कपड़ा आता है, तो उसको देखते हुए आपको आयरन करनी है, तो उससे आपको पता चल जाएगा, उसके हिसाब से आप हीट को एडजस्ट कर सकते हो, जिससे आपकी क्या आयरन की प्लेट जो है ना वो जलने के भी चांस कम रहेंगे, आपका कपड़ा भी नहीं जलेगा और आयरन ये जो इसकी जो प्लेट के ऊपर कोटिंग होती है वो भी ख़राब नहीं होगी। वो क्या होता है मैक्सिमम अपना के ज़्यादा हीट हो जाती है तो कपड़ा कोई भी चिपक जाता है तो फिर इसकी कोटिंग भी ख़राब हो जाती है। पर अपन अगर कोई चिपक भी गया है तो उसको सूती कपड़े से साफ़ कर लेना है, कोई भी पॉलिस्टर कपड़े से साफ़ नहीं करना है, जिससे कि आप इसके अच्छे से रख रखाव रखोगे और अच्छे से टेम्परेचर मेंटेन करके आप आयरन करोगे तो इसकी लाइफ बहुत ही अच्छे समय तक इसकी लाइफ चलती रहेगी। और कहीं जैसे मैंने इसको बताया वैसे अगर आप यूज़ करोगे तो ये लंबे समय तक वैसे वर्किंग करती रहेगी। तो टेम्परेचर को मेंटेन करके रखना है हमेशा, तो टेम्परेचर को जितना अच्छे से मेंटेन करके रखोगे ये बहुत ही लंबे टाइम तक प्रोडक्ट चलता रहेगा। तो काफ़ी अच्छा है, एक हज़ार वोट के आसपास काफ़ी अच्छा है और अपने घर के लिए यूज़ में लेने के लिए बहुत ही बेहतरीन है। और आप ट्रैवल भी कर सकते हो इसको, क्योंकि लाइट वेट है बिल्कुल, तो लाइट वेट की वजह से आप अच्छे से ट्रैवल भी कर सकते हो। तो गाइस कुछ इस प्रकार से ये जो आयरन थी ओरिएंट की, आपको ये कैसे लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और गाइस आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ इसी प्रकार के और वीडियो के साथ। जय हिंद।